चलिए अब इसको ये लॉन्च करने वाले हैं और यहाँ पे ये आग लगाने वाले, देखिए लाइटर खाली हल्का सा दिखा दिए।
यहाँ पे देखिए, यहाँ पे यहाँ देखिए, हम जैसे जैसे ही आग लगाएँगे, सुनिए सबसे पहले पर सेफ्टी, आप साइड में जाइएगा, हम साइड में जाएँगे, पीछे कोई नहीं जाएगा, क्योंकि इसका जो ढक्कन है हम लोग ऐसा बनाए हैं कि ढक्कन पीछे जाएगा।
हाँ। हाँ। हम्म, पीछे जाएगा तो थोड़ा सा खतरा रह जाएगा।
हाँ, अगर नहीं जाएगा तो रेंज इसका बढ़ सकता है।
तो चलिए इसको ये लगा के दिखा रहे हैं, बस खाली से हाँ खाली बस इसको लॉन्च करके देख रहे हैं, इसको देखते रहिए इस वीडियो को।
चलिए सबसे पहले, हाँ, रेडी, वन टू थ्री।
Bihar के लाल ने कर दिया कमाल। जी हाँ, हम मौजूद हैं अभी, आप देख सकते हैं कि एक तोप है और इस भी इस तोप का नाम है golmit, जो इस नाम से ये चैनल भी ये चलाते हैं और आए दिन यह कारनामा करते रहते हैं। और जी हाँ, Bihar के लाल ने वाकई में कमाल कर दिया है और इन्होंने अपने देशी जुगाड़ टेक्निक टेक्निक से इन्होंने तोप का निर्माण कर दिया है, जो इन्फेंट्री में जो बनती है, सेना के जवान में, सेना में बनती है, इंजीनियर लैब पता नहीं और क्या-क्या होता है, उसमें करोड़ों ला, लाखों रुपए लगाकर उस बनाया जाता है, यह तोप का निर्माण होता है। और इन्होंने देशी जुगाड़, देशी जुगाड़ यानी कि शुद्ध कबाड़ उबाड़ का सामान जो है इकट्ठा करके और यह तोप बना दिए हैं। और यह देखने वाला तोप नहीं है, जिस तरह वो प्लेन बनाया था, एक हेलीकॉप्टर बना रहा था उड़ने के लिए, वो ढकोसला किया था, वैसा नहीं है। यह तोप वाकई में काम करता है और कैसे काम करता है यह अमित जी बताएंगे। लेकिन आइए इसकी बारीकियों को कुछ बता दें। जो बोरिंग जो हलता है, बोर, बोरिंग जो हलाया जाता है, पानी फेंकता है, वो इसमें पाइप का यूज हुआ है। ये नॉर्मल टायर है और आप एक देख सकते हैं जो बोफोर्स तोप जो देखे होंगे, सबसे छोटा तोप होता है जो कारगिल के युद्ध में काम आया था, बिल्कुल ये बोफोर्स तोप जैसा है। और भैया सावधान रहने की ज़रूरत है, वो भी खासकर पाकिस्तान को। आपकी फौज इसके लिए उतना मेहनत नहीं करेगी उतने में हमारे Bihar का ये फौज में भी नहीं है, लेकिन उन्होंने ये बना के कमाल कर दिया है। अब आप लोगों को ध्यान देना होगा, खाली बस चाय चाय करने से नहीं होता है। आइए अमित जी से हम पूछते हैं जी आखिर क्या लागत आई, कैसे इनके दिमाग में आइडिया आया। ऐसा अक्सर ऐसे वीडियो ही बनाते रहते हैं और ऐसे कारनामे करते रहते हैं, लेकिन इस तोप की क्या खासियत है वो जानने का हम इनसे प्रयास करते हैं। और ये वीडियो इतना तेज़ी से वायरल हो रहा है कि पाकिस्तान का नींद तक उड़ चुका है। इसलिए उड़ चुका है कि यह सेना के जवान ने किसी ने नहीं बनाया है, बल्कि एक बिहारी ने बनाया है। एक बिहारी आपसे कहा, कहा जाता है एक बिहारी सौ पे भारी, लेकिन अब जब अमित जी ने जो कारनामा किया है, एक बिहारी पाकिस्तान पर भारी। जी हाँ, चलिए अमित जी आपका बहुत बहुत स्वागत है।
आप लोग का भी स्वागत है।
हाँ
तो चलिए सबसे पहले बताते हैं तोप कैसे बनाए हैं।
जी जी, कैसे बनाए हैं इसके बारे में थोड़ा बता दीजिए।
हाँ, इसमें यहाँ से साइड में दिखाइए, ये जो आप चक्का दिख रहे हैं मोटा मोटा, ये बोलेरो का चक्का है और हेवी चक्का है, चलने वाला चक्का है।
जी जी, देखते रहिए। हाँ हम्म, बोलेरो का, हाँ जी जी बिल्कुल।
और यहाँ पे दो चक्का लगाए हैं और इसमें बैरिंग लगाकर इसको ट्रेवल करने के लिए और कहीं भी इसको चलाकर यहाँ से डुगड़ा कर यहाँ पे लगा है ले जाने के लिए।
हम्म, दिखाइए थोड़ा इस बैरिंग का ऐसे। हम्म, हाँ
और जो ये पाइप देख रहे हैं जिसमें हमारा गोला चलेगा, ये टाटा का पाइप है, बोरिंग वाला पाइप है।
हम्म, टाटा का पाइप है, मजबूत है।
हाँ, हेवी पाइप है, टा, टाटा का नाम से ही मजबूती आता है।
बीच में ये फटेगा नहीं ना? इधर आ जाइए। हाँ हाँ। टाटा माने एक विश्वास का एक प्रतीक माना जाता है।
हाँ एक विश्वास का प्रतीक है और स्टील में सबसे मजबूत पाइप टाटा का ही है और ये अभी तक नहीं पड़ा है।
हाँ। टाटा का ही होता था।
कई राउंड इसे चला दिए हैं, कई राउंड चला चुके हैं, लेकिन अभी तक इसमें कुछ नहीं हुआ है।
हाँ। कई राउंड चला चुके हैं। अच्छा कैसे ख्याल आया जी हम तोप बना दें?
देखिए हमारे नाम में ही सबसे पहले यहाँ पे देखिए गोल है, गोल अमित।
हाँ। हम्म, गोल अमित।
तो ये गोल से हमें ख्याल आया कि गोला को क्यों ना दागा जाए कि वो ब्लास्ट तोड़ कुछ भी तोड़ दे।
ब्लास्ट कर दिया बिल्कुल बिल्कुल।
तो देखिए सबसे आइए गोला दिखाते हैं।
हम्म।
ये है गोल अमित का गोला।
हाँ।
देखिए चार किलो का गोला है,
हाँ। ये कितने दूरी तक ट्रेवल कर सकता है अगर एक किलोमीटर।
एक एक किलोमीटर तक जाएगा, एक किलोमीटर तक जाएगा।
एक किलोमीटर यानी कि दुश्मन हो तो यहाँ से सटीक निशाना लगाया जा सकता है।
हाँ एकदम सटीक निशाना लगेगा लगेगा इसका।
हाँ हाँ
और समझिए अगर दीवार आए तो दीवार भी टूट जाएगा।
हाँ। दीवार भी टूट जाएगा यानी कि बंकर उंकर बने सब तहस नहस हो जाएगा।
हाँ अगर बा सब टूट जाएगा। अगर बाइक आ जाए तो बाइक समझिए उसका धज्जिया क्या होगा।
धज्जियाँ उड़ जाएगा।
हम्म।
हाँ तो यानी कि यह एक किलोमीटर तक ट्रेवल करके जा सकता है इस तोप के ज़रिए।
हाँ लीजिए हाथ में, हाँ देखिए कितना वजन है।
बिल्कुल हाँ। बाप रे देख सकते हैं वाकई में इसका वज़न है।
वही गोला है जो ओलंपिक में नहीं फेंका जाता है, वही गोला है।
जी जी हाँ वही गोला है। पकड़िए धूप में एक तो बहुत तेज धूप है और हालत ख़राब हो रहा है हम लोग को भी रिपोर्टिंग करते हुए खड़ा होते हुए।
हम्म हाँ बहुत तेज धूप है अभी। चलिए सबसे पहले इसमें गोले को इसमें हम डालेंगे, ठीक है।
गोले को इसमें डाल देंगे बिल्कुल बिल्कुल हाँ।
हाँ और उसके बाद पीछे जो भी हमारा मैकेनिज्म है, देखिए यहाँ लगा है, देखिए जो भी मैकेनिज्म लगा है,
जी जी। यहाँ पे लगा हुआ है। जी जी बिल्कुल थोड़ा सा जूम करके दिखाइए।
देखिए जो भी मैकेनिज्म है यहाँ पे लगा है।
हाँ।
और देखिए इसको हम नचाने का कोशिश कर रहे हैं, थोड़ा सा आपको दिख जाए।
हाँ हाँ। हाँ हाँ। हाँ हाँ बिल्कुल।
देखिए यहाँ पे एक छेद दिख रहा होगा आपको, इसी में हम लाइटर से आग लगाएंगे, ठीक है।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल दिखाई दे रहा है। आग लगाएँगे हाँ।
और जैसे ही आग लगाएंगे हमारा गोला हाँ इसी में रहेगा।
हाँ जो भी एक्सप्लोसिव रहेगा इसी में अंदर रहेगा हैं?
देखिए इसमें बारूद रहेगा और कुछ मटेरियल है, सोशल मीडिया पर नहीं बता सकते, नहीं तो लोग प्रयास करेंगे तो खतरा हो सकता है।
हम्म। जी।
और हम लोग भी जो जो भी कर रहे हैं, देखिए दिखाइए सामने पूरा खाली मैदान है, दूर तक दो किलोमीटर, दो किलो, दो, दो किलोमीटर तक खाली मैदान है।
खतरा हो सकता है। हाँ बस एक किलोमीटर तक आगे जाएगा। हाँ।
आप पूरे सेफ्टी के साथ करते हैं।
अच्छा इसको एक चीज़ बताइए आप इस पे इसको बनाए जब तो मैंने पूरे तरीके से कितने दिन में लगभग ये बन के तैयार हुआ है?
हम्म। देखिए सात दिन में बना दिए हैं।
सात दिन में बना दिए हैं।
हाँ
अच्छा इसका एक्सपेरिमेंट किए कैसे कि इसको चलाने में खतरा भी है।
देखिए चार दिन तो चार दिन तक तो इसको बनाने में लगा, उसके बाद तीन दिन हमें एक्सपेरिमेंट किए तो ये काम नहीं कर रहा था, गोला पास ही में गिर जा रहा था।
मान लीजिए कि ये फट गया। हम्म।
इतना वेट है कि कभी इतना पास ही में गिर गया था, कभी उतना दूर गया, लेकिन अब जाके मिलाना क्या क्या उतना कितना चाहिए और क्या मटेरियल यूज करें ताकि उसका रेंज बढ़े, तो हम लोग एक किलोमीटर तक रेंज इसका कर दिए हैं।
हाँ, तो मिलाना पड़ा जाए उसका एक्सप्लोसिव कितना चाहिए। हाँ। जी जी। कर दिए हैं। एक किलोमीटर तक।
हाँ हाँ
एक किलोमीटर तक यानी कि तहस नहस।
तहस नहस तोप का ऐसे भी आप लोग सुने होंगे, हमारे यहाँ शीशई से चला था तोप तो जमुना बड़हरिया के पास गिरा था।
हाँ या हाँ। हाँ हाँ ये होता है बताया जाता है।
इस सुने होंगे उस समय यहाँ पे एक राजा थे जमुना पे, तो शीशई से तोप चला था।
हाँ। हम्म। हाँ राजा थे। जी।
और शीशा से तोप चला था तो जमुना पे आके यहाँ पे गिरा था।
गिरा था बिल्कुल।
तो वो तो बहुत, वो तो आठ किलोमीटर चला था। एक किलो इसका रेंज एक किलोमीटर है।
तो आठ किलोमीटर हो गया। लेकिन भविष्य में देखा जाए तो आप इसको बना के आठ के दस किलोमीटर जो सिसई वाला रेंज बोल रहे हैं जो उस रेंज तक भी पहुंचा जा सकता है।
आराम से आराम से। अभी तो इतना छोटा है तो एक किलोमीटर जा रहा है।
हुँ? हाँ, देख लीजिए बबुआ लोग, आप लोग देख लीजिए कि इस समय पबजी वबजी खेलने उलने में बिजी रहते हैं लोग, लेकिन ये अमित जी हैं जो पेशे से इंजीनियर हैं और इस प्रकार का ये अजूबा अजूबा कारनामा करते रहते हैं और देश के लिए उन्हें इन्होंने एक तोहफा दे दिया है ये कि ये एक किलोमीटर तक हम तो छोटा एक तोप बना सकते हैं, इसको कहीं ले आने ले जाने में दिक्कत भी नहीं है।
कोई दिक्कत नहीं है, चक्का है आराम से देखिए, चक्का है।
दो आदमी लेके इसको जा सकते हैं, एक आदमी इसको, हाँ एक आदमी इसको लेके कहीं भी,
दो आदमी का है, एक आदमी लेकर चला जाएगा, देखिए। हाँ एक आदमी आराम से कहीं जाके आराम से एक आदमी सेट कर देगा।
एक आदमी लेके जा सकता है।
हम्म, देखिए सेट हो गया।
हाँ
और इसको हम निशाना लगाने के लिए आगे पीछे होता है, देखिए इससे निशाना आगे पीछे इसको हम सेट करके लगा सकते हैं।
हम्म हाँ जितने पर मन सेट करना होगा हो जाएगा।
हाँ हो जाएगा आराम से।
हाँ तो चलिए हम आपको बता दें कि ये जो अमित जी जो बनाए हैं, इससे दुश्मनों का तो होश उड़िए गया होगा। इसलिए उड़ गया होगा क्योंकि Bihar का लाल ने एक ऐसा कमाल करके दिखाया है जिसको सभी लोग प्रशंसा कर रहे हैं और सोशल मीडिया पर इन दिनों काफ़ी तेज़ी से वायरल हो रहा है।